बदाईू में दो बच्चों के अत्या के आरोपी साजद की पत्नी का बायान सामने आया है साजद की पत्नी ने बताया कि ओ प्रेगनेंट नहीं है जबकि आरोपी ने पत्नी के प्रेगनेंट होने का बाहना बता कर पैसे मांगे थे अब पत्नी के इस खुलासे से केस में नया का बोड़ आ गया है कि आख हरी बार आपकी कब बात हुई थी ड़िंक तर बाकी हुँ कुछ we रखात, आपको पता लगा यह बच्चों के बारे में साधी पर जान पर उनका कहना कि आप गर्भवती थी जो F.I.R में कि आप गर्भवती हैं गर्भवती नहीं है साजिद ने कहा 5000 रुपए लेने गया कि उसकी पत्मी की डिलीवरी होनी है बच्चा होना है आज आज अईसे कोई बात है यह न तो तंत्र मंत्र भी कतल के पीछे एक वजय हो सकती है से दावे किये जा रहे हैं ना कि न्यूज एटीन का यह दावा आया पूरी घटना कब कैसे हुई आई एस से भी समझ लेते हैं मेरे आई इस गो ले गया वुबर अकेले काट दी या फिर लेगा हां से मंगा आया पानी सराथ का पव़़ा ले गया सराथ पी उस ना और मेरे आन को भी कार दिया जे बोला जे चीक जे गया छोटा वाल बीच वाला चीक कैसी आई अरे भाया क्या कर रहे हो तब ही उसका मुह ऐसे पकड़ लिया इसका इसने जो ऐसे धक्का मारा गिलास टूट गया कांच का सरापी थी बिलट पर फिसल गया तब ही जो भाग आया ज पूछी जाए हमाई जे उसे कि हमाई गो लोग गलती क्या थी उसे पकड़ा जाए हमारे बच्चों की गलती क्या थी या मेरे बच्चों से क्या दुस्मनी थी तुझको तुने बच्चे मेरे इतने रवे रहमी से काटे उसके बाद में तब एंकाउंटर करें फिर उसके प पापास पून करो आई उसके तो बोले दाई तो कोई बात ना है वो दाई देगो सभी रोस अज तही लड़का है मैंने बाज़ जान निका रहे दुकान मसे हमने दाई दे बाउना सिया खड़ो इको यह जिया कड़ो रहो खुल देर कैना तर तुकान मसे कम आई खड़ो आज धर एकन कज खड़ो भागरो जो ज़गो दूकान मुची को का उआगो उहां देखो वाद है कर के बरी वह थाटाए सब्सक्राइओ्णोर रखोड़ो ए सभी घ्टिकानивает Governor General Chikativa वो घर पर आया था मदद मांगने मदद मिली भी लेकिन उसके जहन में हैवानियत फरी थी ऐसी हैवानियत जिसने ना उम्र देखी ना संबंध और संपर्कों का ना ही लिहाज रखा वो मासूम जिसे देख कर योही दुलार आ जाए उसे भी बेरहमी से कत्व करने में उसके हाथ नहीं कापे यूपी का बदायू शहर वक्त शाम करीब 7.7 दिन मंगलवार पाल काटने की दुकान चलाने वाला 20-25 साल का साजिन अपने भाई जावेद के साथ दुकान के सामने रहने वाले आयूश और आहान के खर पहुँचा दो मंजिला मकान के ग्राउंड फ्रोर मन उसकी मुलाकात सबसे पहले मासूमों की दादी सो ही बोला पाँच हजार रुपए उधार चाहिए दादी ने बच्चों की मा की तरफ इशारा किया और मा ने पती को फोन करने की बाग कही साजिद इंतजार करने के लिए घर की पहली मंजिल पर चला गया जहां बच्चों की मा पारलर का काम करती है इस दोरान साजिद का भाई जावेद नीचे ही रहा घर पर आए महमान के लिए 6 साल का मासूम आहान पानी लेकर पहली मंजिल पर पहुँचा और जब तक वो कुछ समझ पाता इस दरिंदे ने उसका बेरहमी से कत्व कर दिया एक के बाद एक कई हमलों से मासूम ने तडपते हुए वहीं दम तोड़ दिया पहली मंजिल से आई आवाज सुनकर 11 साल का भाई आयुश पहुँचा लेकिन दरिंदे ने उसको भी समझने का मौका नहीं दिया और बड़ी ही बेरहमी से उसका भी कत्ल कर दिया भाई के पीछे पीछे प्यूश भी पहुँचा जो मासूम आहान से बड़ा और आयुश से उम्र में छोटा है दरिंदे ने फिर उस पर थावा बुला उसे चोट लगी लेकिन किसी तरह वो जान बचा कर भाग निकला दो मासूमों के हच्चा के बाद दोनों आरोपी भाई घर से भागने लगे महले के लोगों ने पकड़ने के कोशिश की लेकिन साजित और जावेद फरार हो गए लोगों की भीड बच्चों के घर पहुँची जहां मातम फैला था बेसुध दादी और मा अवाक पीउश को देखकर लोगों का देल कराने लगा लेकिन जैसे ही लोगों की नजर मासूमों के शौपर पड़ी करुणा और दर्द से भरी भीड आक्रोशित हो गई लोगों का घुसा शहर की सड़कों पर दिखा आगजनी हुई तोड़ फोड़ हुई और हर तरफ कोहराम मच गया पट्ड़ पट्य उनकी मां से रूँ रहा है बहुत बुराहाल उनकी माँ का है दादी का है और वीचिंच बहुश हो जाती है थोड़ा फूरी सुद उनको आती है तो फिरसे बच्च्छों को याद करती है और लगातर रोए जा रही हैं और कहीं न कहीं वो दर्द क्योंकि उस माने अपने उन दोनों बच्चों को खुनते लगवत हाल में देखा है और अब उन तस्वीर हैं उनके बारवार रहरे के उनके सामने आ रही हैं और दर्द के तोर पर हम यहाँ पर समझ सकते हैं और यह पूरा घर करीब दो मंजिल का घर है उसी घर में ये पूरा राव्ता हुआ लेकिं फिलाल अब इस इताहद हंकर यह हैं कि यहां पर आब दो बच्चों के पारक्तित शडील है वे यहाँ पर लाए जा रहे हैं और फिलाल पुलिस की मौजूद्गी में आपर है तमाम तो सभूत से वो उपर उस पालर से जुडाए गए हैं जहां पर जो संगीता अपसा पालर से लाते थी लेकिन ये तत्वीरें बहुत पेशन करते हैं संगीता के भाई या जो भी उनके करीबी उनके पास होते हैं वे ब हैं लेकिन कोशिश यह है कि पुलिस की काम में बादा या पर उतुबन ना हो तो फिलाल अब देखी हो तफिरों आपके दिखा रहे हैं कि अम्बुलेंस शब बहार के भितर दोनों बच्चों के शब या पर लाए जा रहे हैं और यह एक गमगीन पल है उस पूरे परिवार पुलिस भी मौके पर पहुची तो मासूमों का इस हाल में देखकर काप गई लोगों को समझाया बुझाया लोगों बाद की जानकारी मिली कि दरिंदे पास के जंगल में छिपे हैं पुलिस ने बिना मौका गवाए जंगल पर थावा बोल दिया चारो तरफ से घिरे आरोपी ने भागने के लिए पुलिस पर फारिंग कर दी पुलिस में भी जवावी कारवाई की थोड़ी देर की शान्ति के बाद जब जंगल में तलाशी हुई तो आरोपी का शव बरामत कर लिया गया हलाकि दूसरा आरोपी मौके से फरार हो गया